रिया चक्रवर्ती जिनकी 2018 तक एक साल की कमाई मातर 13-14 लाख रुपया हुआ करती थी उस रिया चक्रवर्ती ने 2019 में मुंबई के हाइएंड इलाके में 9 से 10 करोड 11 करोड की कीमत की दो प्रॉपर्टीज कैसे खरीदी इस पर जाच की जा रही है जी हाँ, enforcement directorate जो involved हुआ है इस केस में वो इसकी भी पड़ताल करने वाला है मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया था कि कुछ illegal properties खरीदी हैं लेकिन उसका अगर हम detail में angle समझने की कोशिश करें तो बात ये है कि अगर आए से ज्यादा संपत्ती ये बहुत बड़ा मामला बनता है आए से ज्यादा संपत्ती का मतलब है black money, आए से ज्यादा संपत्ती का मतलब है money laundering, हवाला या फिर किसी भी illegal activities में involve होना, सरकार को धुका देना, tax बचाना, ये सारे वो areas हैं जहां पर बहुत सक्त कारवाई होती है आप खुद अंदाजा लगा कर देख सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ती की income 13-14 लाख रुपए की है तो वो 9-11 करोन रुपए की property कैसे खरीच सकता है कौन से बैंक ने अगर उसे loan दिया तो कौन से बैंक ने दिया अगर वो इतना पैसा आया तो वो पैसा कहा से आया सीधा सवाल है, सीधा सवाल है कि 14-15 लाख, मैं अग्जमन 13 से 15 लाख बताया गया 2018 तो उनकी कमाई थी, तो इतना पैसा उन्हें किस ने दिया अगर ये gift है, तो किस ने दिया क्योंकि इतना महिंगा gift भी नहीं हो सकता अगर ये पैसा सुशान्त का है, तो क्या सुशान्त का नाम है तो ये बहुत सारी बाते हैं और निकल कर यही आ रहा है कि सारी illegal properties हैं जिसमें रिया पर शिकंजा कर सकता है मैं आपको पहले भी बताया कि एक तो financial मामले बन रहे हैं रिया के खिलाव, जस तरीके से हमने pattern देखा पिछले कुछ दिनों का और financial के लावा criminal charges भी लगे हुए हैं क्योंकि F.I.R. दर्ज होई है, नामजद दर्ज होई है, पूरे परिवार के खिलाव दर्ज होई है और जहां तक अभी तक राजपूत family का कहना है जो उन्होंने F.I.R. में कहा है वो मामला appointment of suicide का था लेकिन अब विकास सिंग ये भी कह रहे हैं कि ये मामला murder की तरफ जाता हुआ जादा लग रहा है तो ऐसे में रियार चक्रवर्ती के मुश्किलें बढ़ सकती है Supreme Court ने पहले ही मना कर दिया, कोई protection नहीं मिलेगा और अगर ये तीनों मामलों को देखा जाए बिहार पुलिस की तरफ से F.I.R. दर्ज है CBI F.I.R. दर्ज करने वाली है ED ने सम्मन भेज दिया है और वहां से भी उनकी शिकायत दर्जों का गरफतारी हो सकती है तो ये तीनों मामलों में चाहे हम बिहार पुलिस की F.I.R. की बात करें या हम CBI की F.I.R. की बात करें जो हो सकती है बहुत चल्दी F.I.R. या फिर हम ED के सम्मन को देखें इन तीनों मामलों में रिया की गिरफतारी बहुत ज़्यादा संभावित लग रही है बहुत सारे लोगों ने इसी बात पर हरानी जटाई है कि उनको अभी तक गिरफतार क्यों नहीं किया गया तो मुझे लगता है अगले 48 घंटों में रिया चकरवर्ती की गिरफतारी की खबर भी आ सकती है जो भी अपडेट होगा अब आपके लिए लेकर सबसे पहले हासल होगे थैंक्स वोगाच